आज हम आप लोग को power car के में आया है और power car के अंदर EOG और HOG के बारे में हम सारा कुछ आपको बताने वाले हैं। तो इसके बारे में हम आपको बताएंगे और जो भी आप भाई बंधु मेरे जो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं उनको दिल से धन्यवाद है और शुभकामना नया साल को। और हम स्वेच्छा, हम ये इच्छा जाहिर करते हैं कि जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो भी भाई बंधु हमारे सब्सक्राइब कर लें। और अगर हमारा वीडियो आप लोग को अच्छा लगता है तो आप हमारा वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि लाइक से ही आपको हमारा इस वीडियो को मोटिवेशन मिलता है। और हम आपको बहुत मेहनत करके हम वीडियो बनाते हैं। तो हम आप लोग को आज बताएंगे और नया साल में हम आपको तोहफा दे रहे हैं जो power car के लिए बहुत सारा रिक्वेस्ट और कमेंट आ रहा था, तो हम आप लोग को आज बता रहे हैं कि power car में किस तरह से power car में सप्लाई लाइन का होता है। तो आइए बता रहे हैं हम आप लोग को। यहाँ देखिए, ये आपको power car के इस साइड में ये इधर पैनल दिखाई देता होगा। जब आप power car के अंदर आते होंगे तो इधर एक इस टाइप का पैनल दिखाई देता होगा। तो इस पैनल को देखिए हम ओपन करते हैं। तो देखिए यहाँ हम अब पैनल को खोल रहे हैं। तो यहाँ आप देखिए पैनल को हम खोल लिया। अब पैनल खोलने के बाद आपको यहाँ बहुत सारा ये transformer दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ आपको अभी फिलहाल 10 transformer दिखाई दे रहे होंगे। देखिए ऊपर में 5 है और यहाँ देखिए नीचे में भी 5 है। तो ये सारा transformer जो है आपका controlling transformer है। ये सारा transformer 750 बाई 415 होता है। इसमें 750 वोल्ट इनपुट और 415 वोल्ट आउटपुट है। यहाँ पे फ्यूज देखिए आपको दिख रहा होगा, ये इनपुट इनपुट फ्यूज है और ये आउटपुट फ्यूज है। सब में इसी तरह से आपको चार चार फ्यूज दिखेगा, दो इनपुट दो आउटपुट दिखेगा। इसमें आपको फ्यूज दिख गया। अब हम आपको आगे उस, उस साइड दिखाते हैं, एक एक करके हम बताएंगे कि एक transformer को यहाँ पे कौन transformer है और इसको किसको ये कंट्रोल करता है। हम इस तरह दिखाते हैं। तो देखिए transformer यहाँ जब देखिए, अब एक जो ये पहला transformer है, ये एक नंबर फीडर को कंट्रोल करने के लिए इस transformer का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस कौन सा contactor को कंट्रोल कर रहा है उसको चल के हम चलिए दिखा रहे हैं आपको। यहाँ देखिए ये K01 है, तो जो वहाँ हम आपको transformer दिखाएं तो वही transformer से ये एक नंबर फीडर ये contactor ये कंट्रोल होता है। यहाँ देखिए जो वहाँ से 415 आया 750 से बन के, तो यहाँ देखिए यहाँ दोनों जो A1 और A2 में यहाँ 415 इन कर गया। अब देखिए यहाँ जो दूसरा नंबर ये transformer एक यहाँ इसके बगल में और एक ये transformer है, तो ये दोनों जो है ये बस कपलर एक के लिए ए और ये बस कपलर बी के लिए ये। तो चलिए हम अंदर आपको दिखा रहे हैं कैसे ये दोनों वहाँ पे contactor को कंट्रोल करता है।
अभी जो हम आपको दो ट्रांसफार्मर जो दिखाए हैं, वहाँ से ये दोनों जो ट्रांसफार्मर है, यही K02 इसको बस कपलर को ही कंट्रोल करता है, वो दोनों ट्रांसफार्मर। तो अब इसका देखिए ये वर्क कैसे करता है बस कपलर। तो देखिए ये जब एक नंबर, जब यहाँ जब K01 है तो एक नंबर फीडर यानी जब एक चलता रहेगा तो ए से बी में जब हमको दो नंबर फीडर में जब हमको लाइन देना रहेगा, तब हमको ए जब बस कपलर ऑन करेंगे तो हमको दोनों फीडर साइड लाइन चला जाएगा। और जब बी चलता रहेगा और हमको ए नंबर फीडर में, एक नंबर फीडर में जब हमको लाइन देना रहेगा तो इसको फिर हम दो नंबर के जैसे ही ऑन करेंगे बस कपलर को, तो दोनों तरफ इस फीडर में लाइन चला जाएगा। तो इसी तरह से ये बस कपलर वर्क करता है। देखिए हम आपको तीन ट्रांसफार्मर के बारे में उधर बताएं, और ये देखिए ये चौथा ट्रांसफार्मर ये है। तो ये चौथा ट्रांसफार्मर जो है तो ये आपको दो नंबर के लिए है, दो नंबर फीडर बी के लिए, दो नंबर यानी फीडर बी के लिए है। तो ये फीडर बी हम आपको दिखाते हैं। यहाँ देखिए ये K03 है, तो ये फीडर बी के लिए, तो वहां से जो लाइन अब जो आएगा वो कंट्रोलिंग ट्रांसफार्मर से, तो इसमें भी देखिए ए वन और ए टू में फोर फिफ्टीन देखिए यहाँ इन कर गया, तो इसमें उसको कंट्रोलिंग उससे यह कंट्रोल होता है। यहाँ देखिए आपको तीन CONTACTOR हम दिखाए, तो यहाँ ये हम आपको दिखाएं फीडर ए, ये फीडर बी और ये बस कपलर, और तीनों को हम आपको अंदर उधर दिखा दिए कि कौन कौन ट्रांसफार्मर से ये सारा कंट्रोलिंग हो रहा है। अब आपको चलिए और दिखाते हैं एक और ट्रांसफार्मर के बारे में। यहाँ देखिए ये K01 जो है CONTACTOR, तो इससे एक तरफ कपलर जो लगा रहता है उसमें फीडर एक नंबर फीडर में ये लाइन सप्लाई भेजता है जो कोच में जाता है। और यहाँ देखिए जो ये फीडर बी में जो है ये K03, तो ये दो नंबर फीडर में ये सप्लाई भेजता है K03 contactor. ये जो आपको एक और जो ट्रांसफार्मर है बच रहा है लास्ट, ये working power car जो उसमें अंदर CONTACTOR लगा होता है उसको ये कंट्रोल करता है। तो आइए हम working power car के लिए जो CONTACTOR है उसको हम दिखा रहे हैं कि उसको ऐसे उसको कोई लास्ट में दिखाया उससे यही देखिए यहाँ फोर फिफ्टीन इन कर गया ए वन और ए टू में, और उसी से ये कंट्रोल होता है। जैसे ही ये CONTACTOR अब होल्ड होगा तो लाइन CONTACTOR इसको होल्ड होने के बाद यहाँ से लाइन जो हमारा एक power car में भी एस बी सी पैनल होता है जो लाइट वगैरह फैन चलाने के लिए जो होता है, तो वहाँ जो लाइन जाता है तो एस बी सी पैनल के अंदर जो हमारा लाइन एक नंबर फीडर में जो भेजने के लिए जाता है तो यहीं से लाइन जाता है जब ये CONTACTOR होल्ड हो जाता है। अभी यहाँ भी देखिए आपको ट्रांसफार्मर यहाँ भी पाँच सौ नीचे में हम आपको जो दिख रहा होगा, तो इसमें भी अब देखिए ये जो ट्रांसफार्मर आपको दिख रहा है तो इससे कहाँ पे जो लाइन जा रहा है इसको किसको कंट्रोल कर रहा है, आइए इसको हम दिखाते हैं आपको। ये CONTACTOR देखिए K06 जो है, तो यहाँ से क्या होता है कि वो जो ट्रांसफार्मर जो हम आपको दिखाए तो वही इसको ऑपरेट करता है। यहाँ देखिए लाइन ए वन और ए टू में यहाँ देखिए लाइन आ जाता है फोर फिफ्टीन और ये CONTACTOR होल्ड हो जाता है। और यहाँ से जब डी जी बी चलेगा तो डी जी बी चलने के बाद यहाँ से लाइन आगे बढ़ने के लिए वहाँ दो नंबर नेट में लाइन हमारा चला जाता है। अब यहाँ देखिए ये जो दूसरा और तीसरा जो आपको ये ट्रांसफार्मर जो दिख रहा है तो ये दोनों non working power car A और non working power car B के लिए। तो आइए हम आपको दिखाते हैं ये दोनों का CONTACTOR कैसे कहाँ पे है और कैसे ऑपरेट हो रहा है।
अब ये देखिए CONTACTOR जो है ये K05 और K07 ये दोनों को होल्ड कराने के लिए वो दोनों जो ट्रांसफार्मर था वो दोनों से जो लाइन आप 415 आता है तो यहाँ A1 और A2 और यहाँ भी A1 और A2 में देखिए दोनों ट्रांसफार्मर से अलग अलग दोनों ये होल्ड हो जाता है। तो ये non working power car
ये देखिए HOG आपको ए दिख रहा होगा और यहाँ पे HOG B transformer आपको यहाँ दो ट्रांसफार्मर दिख रहा है, ये seven fifty by four fifteen. तो यहाँ से जो अब लाइन जो आप फोर फिफ्टीन जो जा रहा है तो देखिए ये कहाँ जा रहा है, हम CONTACTOR में आपको दिखा रहे हैं। यहाँ देखिए ये आपको CONTACTOR HOG A में यहाँ आया फोर फिफ्टीन, तो ये देखिए यहाँ ए वन और ए टू आपको दिख रहा होगा। तो इसमें आया ए वाला और बी वाला, देखिए ये है B HOG B contactor है। तो इसमें जो आया ट्रांसफार्मर से जो लाइन आया तो देखिए इसमें ए और बी यहाँ फोर फिफ्टीन आपको इन कर गया और यहाँ से इन करने के बाद ये दोनों CONTACTOR जो है जब ए रहता है तो होल्ड करता है और बी में भी होल्ड करता है, दोनों अपना अलग अलग होल्ड करता है। और यहाँ आप देखिए हम आपको अब इसी सब चीज़ को आपको CONTACTOR किस तरह से होल्ड हो रहा था और क्या था सब हम आपको अब diagram के माध्यम से हम आपको अब दिखाएंगे। तो आइए हम आपको अब इस इसे हम diagram के माध्यम से अब दिखा रहे हैं।
अब हम आप लोग को LHB power car में EOG और HOG system के details बता रहे हैं diagram के माध्यम से। तो यहाँ आइए हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ आप जो वहाँ पैनल में हम आपको 10 ट्रांसफार्मर दिखाए थे, तो यहाँ भी हम आपको 10 ट्रांसफार्मर diagram के माध्यम से हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये जो 10 ट्रांसफार्मर हैं ये सब सारा 750 लेता है इनपुट और 415 देता है और इसका कैपेसिटी 100 भी होता है। और ये सभी Controlling transformer हैं। अब देखिए जो आप पहला ट्रांसफार्मर जो आप देख रहे हैं, तो ये ट्रांसफार्मर जो हमारा है तो ये K01 feeder A को कंट्रोलिंग कराने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये देखिए जो दूसरा आप ये ट्रांसफार्मर देख रहे होंगे, तो ये ट्रांसफार्मर जो हमारा है तो ये जब एक नंबर जब हमारा डीजी सेट ए जब चलता है तो ये बस कपलर को होल्ड कराने के लिए काम करता है। और ये जो हमारा जो आप तीसरा जो ट्रांसफार्मर देख रहे होंगे तो ये बस कपलर को ऑन करता है जब डीजी सेट बी जब चलते रहता है। अब यहाँ जो आप देख रहे हैं ये जो ट्रांसफार्मर जो आप देख रहे होंगे, चौथा नंबर जो आप ट्रांसफार्मर यहाँ देख रहे हैं, तो ये जो है ये K03 जो हमारा होता है वहाँ CONTACTOR जो होता है जो फीडर बी को होल्ड कराने के लिए हमें ये इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ एक देखिए ये जो हमारा पांचवा जो ये ट्रांसफार्मर अभी जो देख रहे हैं, तो ये working power car यानी जो K04 contactor जो होता है उसको होल्ड कराने के लिए ये काम किया करता है। अब यहाँ देखिए यहाँ छठा जो हम ये दिखा रहे हैं यहाँ ट्रांसफार्मर, तो इसका काम है जो K06 working power car B जो है उसको होल्ड कराने के लिए इसका ये काम करता है। और यहाँ देखिए
ये अभी जो आपको ये छठा सातवां नंबर आपको ये दिखा रहे हैं हम ट्रांसफार्मर, ये है K05 जो CONTACTOR हमारा लगा रहता है नॉन वर्किंग का POWER CAR ए, उसको होल्ड कराने के लिए ये काम करता है। अब देखिए यहाँ जो 8 नंबर हम आपको जो दिखा रहे हैं ट्रांसफार्मर, तो ये ट्रांसफार्मर हमें ये K07 जो CONTACTOR लगा रहता है वो non working power car B को होल्ड कराने के लिए वहाँ पे में ये काम करता है। और ये देखिए जो ये आपको दिख रहा होगा 9 नंबर जो ट्रांसफार्मर अभी देख रहे हैं, ये ट्रांसफार्मर जो हमारा है तो HOG जो हमारा वहाँ CONTACTOR लगा रहता है, तो HOG A contactor को होल्ड कराने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ये काम करता है। और ये जो है हमारा अभी ये जो ट्रांसफार्मर आप देख रहे हैं 10 नंबर, ये ट्रांसफार्मर है हमारा HOG B को होल्ड कराने के लिए जो काम करता है, जो HOG B आपको जो वहाँ लगा हुआ दिखता है उसी को होल्ड कराने के लिए ये काम करता है। Joy Se Lo Jankari channel के तरफ से आप सबों को ढेर सारी हार्दिक शुभकामना और नया साल की ढेर सारी हार्दिक शुभकामना। हैप्पी न्यू ईयर, नया साल मुबारक हो आप लोगों को। तो अब हम आप लोग को दिखा रहे हैं आगे किस प्रकार से हमारा ये diagram है, हम वो diagram बनाने में कितना मेहनत से हम आप लोग को ये diagram बनाया है। तो जो भाई हमारा चैनल को सब्सक्राइब किए हैं उनको दिल से धन्यवाद, और जो नहीं किए हैं वो कम से कम एक बार ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो कमेंट किए हैं उनको बहुत बहुत मेरे तहे दिल से हम उनको धन्यवाद देना चाहता हूं। तो भाई हमारा ये वीडियो को देखते हैं तो आप ज़रूर लाइक कीजिएगा, क्योंकि आपको देखने से ही हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं। बहुत देखिए कितना मेहनत से हम इसका diagram बनाए हैं LHB power car का। ये power car दिखा कार को हमें diagram बनाने में बहुत मेहनत लगा है। तो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि मेरा वीडियो आप लोग को कैसा लगता है, और जो कमेंट किए हैं ज़रूर हमें उनको हम धन्यवाद देंगे। तो आप लोग कमेंट के माध्यम से जो सवाल पूछते हैं उस सवाल को भी हम जवाब देने का कोशिश करते हैं और हम आपको जवाब देंगे। तो आप ज़रूर सवाल को पूछने का कोशिश भी कीजिएगा, हम जवाब देने का भी कोशिश करेंगे। और जो कमेंट करते हैं उनको भी हम बहुत दिल से धन्यवाद करते हैं। तो आइए अब हम इस diagram को हम आगे पूरा बढ़ा बताने के हम बात को अब आगे बढ़ाते हैं और हम आपको diagram के माध्यम से जानकारी दे रहे हैं। तो देखिए जो हम आपको वहाँ सारा ट्रांसफार्मर से कौन-कौन CONTACTOR होल्ड हो रहा था, तो सारा CONTACTOR हम आपको सर्किट diagram में दिखा रहे हैं। तो देखिए यहाँ आपको फीडर ए देखिए, ये CONTACTOR फीडर ए का है। यहाँ देखिए ये CONTACTOR फीडर बी का है। यहाँ देखिए ये CONTACTOR फीडर बी का। अब यहाँ देखिए एक और CONTACTOR, यहाँ देखिए ये बस कपलर, ये CONTACTOR हुआ। अब देखिए यहाँ working power car ए का ये हुआ CONTACTOR. यहाँ देखिए working power car बी के लिए हुआ CONTACTOR. अब यहाँ देखिए non working power car net one का, COntactor हुआ। और इधर देखिए, यहाँ देखिए non working power car B के लिए ये हुआ COntactor. अब यहाँ देखिए HOG A के लिए हुआ, HOG A के लिए COntactor ये हुआ। यहाँ देखिए HOG B के लिए ये COntactor हुआ। तो हम आपको 10 COntactor इसमें दिखा दिए। अब कैसे इससे लाइन आगे बढ़ता है हम आपको दिखा रहे हैं कि लाइन इससे कैसे जा रहा है आगे। यहाँ देखिए, पहले हम आपको EOG system से हम आपको बता रहे हैं कि 750 वोल्ट लाइन आगे कैसे बढ़ता है। तो देखिए, सबसे पहले जैसे हम इंजन ऑन करते हैं, स्टार्ट करते हैं, तो डीजी सेट ए जैसे हम ऑन किया तो ऑन करने के बाद वहाँ से 750 वोल्ट लाइन हमें ACB के पास आया। ACB जब हम ऑन करता है तो उसके बाद लाइन आगे बढ़ता है और लाइन आगे बढ़ने के बाद फिर देखिए यहाँ हमारा फीडर ए में आकर लाइन यहाँ रुका रहता है। K01 ये जो है ये COntactor जब होल्ड होता है ये फीडर ए, और फीडर ए होल्ड होने के बाद ये लाइन आगे आईवी कपलर के माध्यम से ये कोच थ्रू आगे चला जाता है। और फिर जब देखिए यहाँ देखिए ACB on करने के बाद जो यहाँ से हमारा ये तीन लाइन देखिए जो आगे बढ़ा, ये लाइन आगे बढ़ने के बाद आर वाई बी ये तीन लाइन यहाँ देखिए ये लिए, और एक देखिए ये न्यूट्रल है। और यहाँ ये लाइन जब K04 contactor जब working power car जैसे ही जब ये होल्ड होगा तो यहाँ होल्ड होने के बाद जब ए डीजी सेट ए जब चलते रहेगा तो ये होल्ड होगा, और ये होल्ड होने के बाद ये लाइन आगे बढ़ेगा और लाइन आगे बढ़ के जो हमारा जो power car के अंदर SBC panel रहता है उस पैनल के अंदर जो DND रहता है उस DND के नेट वन में हमारा एक लाइन ये चला जाता है। देखिए उसी प्रकार जब डीजी सेट बी जब हम चलाएंगे, जब स्टार्ट करेंगे तो स्टार्ट करने के बाद इसमें भी हमारा 750 वोल्ट जनरेट होने लगेगा। और जनरेट होने के बाद जब लाइन आगे बढ़ेगा तो फिर हम ACB में लाइन आएगा। ACB को जैसे ही ऑन करेंगे तो यहाँ से देखिए ये लाइन आगे बढ़ेगा और यही लाइन आगे बढ़ने के बाद ये देखिए ये K03 contactor जो फीडर बी है इससे फिर ये लाइन जब ये होल्ड होगा तो इससे फिर लाइन आगे बढ़ने के बाद ये देखिए ये कपलर में आईवी कपलर में चला जाएगा, इस साइड लाइन फीडर बी में जब ये चला जाएगा लाइन। और फिर देखिए यही लाइन जब फिर उसी प्रकार जिस तो उसमें बताएं उसी तरह से ACB में ये लाइन तीन लाइन देखिए यहाँ से आगे बढ़ते रहेगा और ये लाइन आगे बढ़ने के बाद ये देखिए यहाँ से लाइन ये चला गया है working power car, जो working power car net two में हमारा ये लाइन चला गया। और एक देखिए यहाँ न्यूट्रल हम ले लिए हैं और न्यूट्रल लेने के बाद फिर यही लाइन देखिए हमारा ये इन करता है और इन करने के बाद यहाँ कहाँ चलाता है तो SBC panel में जो हमारा अंदर में जो डी ये रहता है DND रहता है तो DND में हमारा ये फीडर दो में दो नंबर फीडर में हमारा ये लाइन इन कर जाता है।
यहाँ देखिए फीडर ए CONTACTOR और फीडर बी CONTACTOR के बीच में आप एक जो CONTACTOR आप देखते होंगे, इसी CONTACTOR का नाम है बस कपलर, ये है CONTACTOR. तो ये CONTACTOR को कब काम करता है और कैसे ही काम करता है तो देखिए हम आपको बता रहे हैं। तो देखिए यहाँ जब हमारा डीजीए सेट जब हमारा चलेगा तो डीजीए सेट चलने के बाद इसमें तो हमारा ये लाइन ये फीडर ए से होकर एक तरफ जाता रहेगा लाइन हमारा, ये आईबी कपलर में एक थ्रू तो जाता रहेगा हमारा सभी कोच में लाइन, लेकिन हमारा ये डीजी सेट बी बंद रहेगा तो इस साइड तो हमारा लाइन जाएगा नहीं, तो इस साइड हमको लाइन चाहिए, तो लाइन चाहिए तो फिर हमें ये बस कपलर को ये ऑन करना होगा। तो कैसे ऑन करेंगे, तो इसमें जो पुश बटन एक ठो रहता है, तो बस कपलर ए को ऑन करेंगे तो ये इससे होकर फिर लाइन हमारा इस तरफ भी जाने लगेगा। और ठीक उसी प्रकार जब हमारा डीजी सेट बी ऑन चलाएंगे और डीजी सेट ए हमारा ऑफ रहेगा, तो जब देखिए डीजी सेट बी जब ऑन रहेगा तो इस तरफ तो लाइन हमारा ये जाता रहेगा, लाइन एक तरफ होकर इधर लाइन ये फीडर बी से होकर लाइन जाता रहेगा, लेकिन इस तरफ तो हमारा ये लाइन नहीं जाएगा। लेकिन इस तरफ जब लाइन हम भेजना रहेगा तो कैसे भेजेंगे, तो यहाँ से देखिए क्या करेंगे कि ये बस कपलर जो हमारा है तो एक उसमें भी पुश बटन रहता है, तो उसको क्या करेंगे कि बस कपलर बी का जैसे ही हम पुश बटन ऑन करेंगे तो इस तरफ भी हमारा ये लाइन जाने लगेगा। तो दोनों तरफ हमारा लाइन इस तरफ भी जाने लगेगा थ्रू होकर कपलर से, और इस तरफ भी कपलर से जाने लगेगा। तो इसी तरह दोनों तरफ हमारा लाइन जाने लगता है। तो फीडर ए से फीडर बी में कैसे लाइन जाता है बस कपलर से होकर, और फीडर बी से फीडर ए में कैसे लाइन जाता है बस कपलर से होकर, ये हम आप लोगों को बताया। अब हम आपको आगे बता रहे हैं। तो अभी आप देखिए, अब दो CONTACTOR और आपको देख दिखाई दे रहा होगा, एक non working power car A और non working power car B, contactor दो और है। तो इन दोनों का अब क्या काम है हम आप इसके बारे में बता रहे हैं। तो ये देखिए, हम पूरा एक जो diagram हम दिखाए आपको, एक power car को हम दिखा दिए आपको पूरा diagram. तो आप जब भी ट्रेन देखे होंगे तो उसमें एक आगे कोच में लगा रहता है power car coach और एक पीछे power car coach रहता है। तो मान लीजिए कि हमारा आगे का power car का जो कोच है वो हम बंद कर दिए हैं, अब उसमें हमारा सप्लाई जनरेट नहीं हो रहा है जनरेटर के माध्यम से, और उसमें हमारा एसी चलाना है, फैन चलाना है, तो उसमें अब कैसे चलाएंगे, उसमें तो अब हमारा जनरेशन हो नहीं रहा है, इलेक्ट्रिक हमारा नहीं मिल रहा है, तो कैसे करेंगे। तो देखिए अब हम आपको उसको बता रहे हैं। तो जब दूसरे तरफ हमारा डीजी कार जब चलते रहता है तो उस तरफ जब हमारा डीजी सेट ए जब देखिए चलता रहेगा, तो डीजी सेट ए से जब हमारा उधर आईबी कपलर से उधर से हमारा जो लाइन में आएगा, तो वो लाइन आने के बाद ये देखिए non working power car A का जो CONTACTOR है उसमें इन करेगा, और इसको जैसे ही हम ऑन करेंगे, इसको ऑन करने के बाद हमारा देखिए डीएनडी में हमारा ये लाइन इन कर जाएगा 750 वोल्ट। और उसी प्रकार जब हमारा उधर जब डीजी सेट हमारा बी जब चलता रहेगा तो डीजी सेट बी से जो हमारा आईबी कपलर से लाइन यहाँ 750 वोल्ट यहाँ जैसे ही हम ऑन करेंगे non working power car B तो वैसे ही हमारा लाइन यहाँ इन कर जाएगा। ये दो नंबर फीडर में डीएनडी में हमारा यहाँ आ जाएगा 750 वोल्ट और हमारा इसी तरह से हम लाइट फ़ैन फिर यहाँ से अपना डीएनडी से ऊपर लाइन पैनल में चला जाएगा, हम इसको चला सकते हैं। अब हम आपको HOG के माध्यम से बता रहे हैं कि कैसे डीजी कार के अंदर हमारा 750 वोल्ट जाता है और कैसे वो आगे की ओर बढ़ता है लाइन। तो हम आप देखिए आपको बता रहे हैं। यहाँ देखिए Pantrograf से हमारा पच्चीस हज़ार वोल्ट लाइन हमें मिलता है। तो ये पच्चीस हज़ार वोल्ट लाइन फिर हमें 960 वोल्ट एसी में बदलता है। फिर नाइन नौ सौ साठ वोल्ट एसी से बदलने के बाद 1600 वोल्ट डीसी में बदलता है। फिर 1600 वोल्ट डीसी के बाद ये कन्वर्टर में जाता है। फिर ये कन्वर्टर इसको साढ़े सात सौ वोल्ट एसी बनाता है। और साढ़े सात सौ वोल्ट जैसे ही फिर लाइन हो गया, उसके बाद फिर हमारा HOG contactor में ए में चला जाता है। और HOG contactor में जाने के बाद फिर ये लाइन यहाँ से देखिए ये आगे बढ़ जाता है। और इसी तरह लाइन फिर ये आगे बढ़ने के बाद ये contactor फीडर ए में आगे लाइन चला जाता है जब ये होल्ड होता है तो। और इसी तरह एक तरफ़ लाइन ये कपलर के माध्यम से आगे लाइन ये कोच में चला गया। तो यही लाइन फिर देखिए, यही लाइन फिर आगे बढ़ने के बाद आगे बढ़ता है और यहाँ से ये K zero four contactor hold होने के बाद फिर ये लाइन आगे बढ़ता है और आगे लाइन बढ़ने के बाद फिर ये देखिए डीएनडी में एक नंबर फीडर में इन कर जाता है। तो ठीक देखिए उसी प्रकार इधर देखिए यहाँ फिर उसी प्रकार दूसरे तरफ़ से भी अगर फिर है तो ये Pantrograf में पच्चीस हज़ार वोल्ट ये लाइन इन करेगा और यहाँ भी 960 वोल्ट पहले एसी बनेगा, फिर 1600 वोल्ट डीसी बनेगा, फिर ये कन्वर्टर में जाएगा और ये कन्वर्टर से साढ़े सात सौ वोल्ट एसी बनने के बाद फिर ये लाइन आगे बढ़ता है और HOG contactor बी जैसे ही ये होल्ड हुआ तो ये लाइन फिर आगे बढ़ा और ये लाइन फिर देखिए ये आगे लाइन बढ़ने के बाद यहाँ देखिए ये K02 contactor ये फीडर बी से लाइन इस तरफ़ से आगे देखिए ये लाइन आगे बढ़ जाता है तो ये कपलर के थ्रू आगे लाइन चला गया दूसरे तरफ़। और फिर ये देखिए यही लाइन फिर यहाँ से देखिए आगे बढ़ जाता है। यही लाइन आगे बढ़ने के बाद जैसे ही K06 contactor जब ये होल्ड होगा तो ये लाइन आगे होल्ड होने के बाद यह देखिए यहाँ डीएनडी में इन कर जाएगा ये दो नंबर फीडर में। तो ये पैनल के अंदर जो रहता है इसके अंदर लाइन चला गया। तो, तो आज हम आप लोग को diagram के माध्यम से और प्रैक्टिकल भी करके हम आप लोग को सब दिखाए हैं। LHB power car के अंदर EOG और HOG system से कैसे हमारा लाइन सप्लाई उसमें जाता है और कैसे आगे बढ़ता है। तो हम अब इसके बारे में ज़्यादा details नहीं कर पाएँगे क्योंकि ज़्यादा details करने पर हमारा वीडियो बहुत लंबा होते जा रहा है। तो अगर आप लोग को अलग अलग कुछ इसके बारे में और जानकारी चाहिए तो आप हम लोग को कमेंट करके हमसे ज़रूर पूछिएगा, हम उसको अलग से वीडियो बनाने के देने का आपको कोशिश करेंगे और ज़रूर देंगे। तो हमारा ये नया साल में आपको हम ये वीडियो बना कर दे रहे हैं। बहुत मेहनत लगा है इस वीडियो को बनाने में। आप ज़रूर इस वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप दिल से इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। और ढेर सारी आपको नया साल की शुभकामना, आपके जीवन में ढेर सारी उजाला आए नए साल में। और हमें मोटिवेशन के लिए आप लाइक कमेंट हमें करते रहिएगा, इसलिए हम आपको वीडियो अच्छे अच्छे बनाकर इसके बारे में हम बहुत मेहनत करके आपको वीडियो देंगे। आप हमें ज़रूर पूछिएगा, जो आपको मन में कोई भी सवाल आपको आता रहे तो आप ज़रूर हमसे पूछिएगा, हम आपको ज़रूर जवाब देने का कोशिश करेंगे। इसके लिए धन्यवाद।